नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, बिहार में लोकसभा चुनाव 2024 का 40 सीटों पर दंगल, रिजल्ट को लेकर सुबह से ही रुझानों का दौर और अब तो कई सीटों पर रिजल्ट की घोषणा भी शुरू हो गई है, यानी जीत और हार किसकी हुई है। लेकिन देखिए, शायद ही किसी ने सोचा था कि बिहार यूपी में ऐसा रिजल्ट आएगा कि बीजेपी ताकते रह जाएगी। नीतीश कुमार ने तो बिहार में बहुत कुछ हासिल कर लिया, लेकिन बीजेपी को काफ़ी कुछ झटका लगा है और हालत तो यूपी में ऐसे हो गई कि बीजेपी फिलहाल सरकार बनाने से, अकेले बहुमत से काफ़ी दूर हो गई है। अब इसके पीछे कारण क्या है कि यूपी और बिहार में बीजेपी को मुंह की खानी पड़ रही है, इस पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। जिस तरह के हालात हैं, शायद ही किसी ने सोचा होगा कि बीजेपी को ये दिन भी देखना पड़ेगा और मतलब कि हालत तो बहुत बुरी है।
यही चुनाव का मज़ा है और लोकतंत्र का ये एक तरह से कहिए कि तेवर है कि जनता कब किसको चढ़ा देगी और कब किसको गिरा देगी, ये कहना मुश्किल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लग रहा होगा लोगों को कि ये नेता एकदम जीत जाएगा और वो नेता इतनी बुरी तरह हारता है कि उसका आप सोच भी नहीं सकते।
हम्म।
तो वही स्थिति बीजेपी के साथ हुई और बीजेपी को की जो सीटें घटी हैं तो सबसे ज़्यादा क्षति उसको हुई यूपी और राजस्थान।
राजस्थान।
ये दो जगह, दो प्रदेश ऐसे हैं जिसने बीजेपी को इस पोजीशन में ला के खड़ा कर दिया कि अब नरेंद्र मोदी को भी सोचना पड़ रहा है कि क्या करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि बहुमत के करीब है एनडीए गठबंधन और सरकार लग रहा है कि बन जाएगी, मगर ये सरकार फिर गठबंधन की सरकार होगी।
हम्म। हम्म।
पिछली सरकार जो थी वो बीजेपी की अपनी सरकार थी, तो अब गठबंधन की बहुत सारी मजबूरियां होती हैं।
हाँ, अपनी सरकार थी।
तो जिस तरह से कड़क शासन मोदी का था वो उतना कड़क अब नहीं रह पाएगा, क्योंकि विपक्ष जो सहयोगी दल हैं उनका भी दबाव उनको झेलना पड़ेगा।
हम्म। नहीं रह पाएगा, झेलना पड़ेगा।
और दूसरे की बिहार में जो ये माना जा रहा था कि नीतीश कुमार अब चुके हुए कारतूस हैं और तबीयत खराब है, चुनाव प्रचार नहीं कर पा रहे हैं, तो वो सब कयास बिल्कुल उल्टे साबित हुए और नीतीश कुमार फिर बाजीगर बनकर उभरे हैं।
हम्म हम्म हम्म। उल्टे हो गए। हम्म। हम्म।
सोलह में से चौदह सीटें वो जीत रहे हैं, जीतते हुए दिख रहे हैं अभी तक।
हम्म। दिख रहे हैं।
हो सकता है कि आगे पीछे करके वो भी दो सीटें उनके पास चली जाएं, मगर बीजेपी जो बहुत ज़्यादा आसान्वित थी और जो फीडबैक दिया जा रहा था केंद्रीय नेतृत्व को प्रदेश नेतृत्व द्वारा, तो उसमें सभी सीटों पर जीत दिखाई जा रही थी, मगर वो अब अप्रत्याशित रूप से तीन से चार सीटों पर पिछड़ गई है।
हम्म। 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 हम्म, पिछड़ गई है।
जो सारण की सीट मानी जा रही थी कि बहुत टफ फाइट है और रोहिणी वहाँ से जीत सकती हैं, वहाँ वो आगे हैं।
हम्म। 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 रूढ़ी।
रूढ़ी आ गए हैं और राम कृपाल को माना जा रहा था कि वो निकल जाएंगे, वो पिछड़ गए हैं।
निकल जाएंगे, हम्म।
तो ये जनता के मन में कई तरह के भाव आते हैं जब वो वोट देने बूथ पर जाते हैं। तो कई बार होता है कि बहुत अच्छे उम्मीदवार को भी पराजय मिल जाती है।
मिल जाती है।
ऐसे कई उदाहरण हैं जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया, क्षेत्र के विकास के लिए काम किया और चुनाव में वो हार जाते हैं और कोई सेकंड ग्रेड का नेता जो है वो चुनाव जीत जाता है।
हम्म। हम्म।
आरा में वैसा ही देखने को मिल रहा है। आरा में आर के सिंह ने क्षेत्र के लिए बहुत काम किया, मगर ये है कि वो एक पॉलिटिकल वर्कर नहीं बन पाए, वो नौकरशाह के तरह ही काम करते रहे पॉलिटिकल पार्टी में भी। इसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ा है। जनता को ये मतलब नहीं है कि क्षेत्र का विकास हुआ, जनता को ये मतलब है कि वो हमारी पैरवी नहीं सुनते हैं।
हम्म। नहीं सुनते हैं।
तो ये बड़ा घातक है। इसलिए राजनीति में सफलता पाना और उस सफलता को बनाए रखना तलवार की धार पर चलने के समान है।
हम्म। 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 हम्म।
ये नेताओं को याद रखना पड़ेगा।
बिहार में देखिए 40 सीटें हैं और 33 सीटों पर एनडीए गठबंधन आगे है। लगभग छह सीटों का नुकसान अभी होता दिखाई दे रहा है। पिछली बार उनचालीस मिली थी, जिसमें 14 सीटों पर जेडीयू आगे है, 13 सीटों पर बीजेपी आगे है। सबसे बड़ी बात है कि चिराग पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी अपने सभी पांच सीटों पर आगे है। एक सीट पर जो jitan ram manjhi हैं वो आगे हैं, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा पिछड़ गए। अब पवन सिंह और उपेंद्र कुशवाहा के वोट देखिएगा तो लगभग बराबर आए हैं, मतलब चार पाँच दस हजार का अंतर जरूर है, लेकिन लगभग लगभग बराबर चल रहे हैं। और इसी परिस्थिति में राजा राम सिंह मजा मार गए काराकाट में। अब सवाल ये है कि ये जनता की नाराजगी है या कैंडिडेट्स के प्रति एंटी इनकम्बेंसी बहुत बड़ा फैक्टर बन के उभरी, या जेडीयू के कार्यकर्ता बीजेपी के साथ उतने दमखम के साथ खड़े नहीं हुए।
हाँ, ये बात बहुत महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि ये जो चुनाव से पहले मैंने जो जो कयास लगाए जा रहे थे कि बीजेपी की राह में सबसे कमज़ोर कड़ी इस बार जदयू हो गई, क्योंकि जदयू की अधिकांश सीटें लूज़ करेंगी, ऐसा लग रहा था चुनाव से पहले कि बीजेपी गेन करेगी और जदयू लूज़ करेगी, लेकिन अब बिल्कुल उलट रिजल्ट आया, जदयू ने गेन किया है।
हम्म। हम्म।
तो इसमें ये मायने ज़रूर लगाए जा सकते हैं कि नीतीश कुमार के जो मतदाता हैं उन्होंने भाजपा को साथ, भाजपा का साथ नहीं दिया।
नहीं दिया।
आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी के बहुत ही योग्य उम्मीदवार आरा में जो चुनाव हार रहे हैं, ऐसा लग रहा है, रुझान तो इसी तरह के हैं, वहाँ ये तो साफ है कि उनको कुशवाहा और ये जो मतदाता हैं उन लोगों ने उनको वोट नहीं दिया।
हम्म। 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 नहीं दिया।
ये इन्होंने माहौल बनाया ज़रूर था पवन सिंह ने, लेकिन हमको ये लगता था कि वो तीस चालीस हज़ार पचास हज़ार वोट पाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं पाएंगे।
हम्म। वोट हम्म हम्म। नहीं पाएंगे।
लेकिन वो जो राजपूत वोटर जो है जिसने वहाँ पर सपोर्ट किया, तो क्या इस बात का वो चला गया संदेश कि कुशवाहा यहाँ सहयोग नहीं कर रहा है तो हम भी यहाँ सहयोग नहीं करेंगे।
हम्म। नहीं करेंगे।
और ये दो सीटें एनडीए के हाथ से केवल इस जाति के और ये आपसी वैमनस्यता के कारण वो चली गई।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अब पवन सिंह कोई बहुत बड़े कद्दावर नेता बन के उभरेंगे ऐसा नहीं लगता है, क्योंकि वो तीसरे नंबर पर चले गए, तो उन्होंने वोट काटने का काम किया, एनडीए का वोट काटा, तो एनडीए में भी अब उनका कद कोई बढ़ने वाला नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो एनडीए तो अब देखेगी कि किन किन कारणों से वो हारे।
हम्म। हम्म।
महत्वपूर्ण बात यह है कि जदयू अपनी अधिकांश सीटें जीत रही है, भाजपा को ज़्यादा माने अब की हारना पड़ा है और ऐसे ऐसे जगहों पर हारना पड़ा रहा है कि जो चौंकाने वाली बात है।
हम्म।
आप सोच सकते हैं कि औरंगाबाद जो मिनी चित्तौड़गढ़ है, सुशील सिंह जहां से लगातार सांसद रहे हैं, सुशील सिंह माने पिछड़ चले हैं।
हम्म। पिछड़ रहे हैं। हम्म।
आरा से आर के सिंह दो बार माने हैट्रिक लगाने वाले थे।
आर के सिंह हम्म। सासाराम से।
सासाराम की सीट मानी जा रही थी कि वो
वो तो छेदी पासवान का टिकट काट के शिवेश राम को लाया गया।
दिया, शिवेश राम को दिया था। तो ये चौंकाने वाली बात है कि हम लोग तो ये बात कर रहे थे कि संजय जायसवाल चले जाएंगे, लेकिन वो बच गए।
हम्म। हम्म। पाटलिपुत्र में राम कृपाल यादव। हाँ।
और इधर आप देख रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जो सीटें जा रही हैं, जिस पर कभी भी उम्मीद नहीं थी, वो चौंकाने वाली बात है।
हम्म। चौंकाने वाली बात।
तो इसमें एक तो जाति का फैक्टर हमको लगता है कि जाति गत जो समीकरण ठीक से नहीं बैठाए गए, और लालू प्रसाद यादव ने जो चाल चली कुशवाहा मतदाताओं को अपनी तरफ करने की, वो चाल काम काम आ गया और इससे भाजपा को बहुत घाटा हुआ।
काम किया है। हम्म। काम आया। हम्म। हम्म, हम्म। यूपी में जिस तरह का रिजल्ट आया है, योगी बाबा तो बिहार में आके प्रचार कर रहे हैं, तो यूपी में तो हालत बहुत बुरी हो गई बीजेपी की। पिछली बार बासठ सीट सीटें आई थी, इस बार घट के इकतीस हो गई, सीधे आधे।
उत्तर प्रदेश में भी सीटों के बंटवारे में भारतीय जनता पार्टी ने ठीक से काम नहीं किया।
हम्म।
और उत्तर प्रदेश में दूसरी महत्वपूर्ण बात, दो बातें हमको लगती हैं। एक तो बेरोजगारी के सवाल को तेजस्वी यादव ने जिस तरह से बिहार में खड़ा किया और उसको एक नेशनल मुद्दा बनाने की कोशिश की, उसका असर उत्तर प्रदेश में हुआ है।
हम्म।
दूसरा, ये जो सैनिकों वाली अग्निवीर योजना को राहुल गांधी ने मध्य चुनाव के बीच में उसको उन्होंने वो बना लिया, मुद्दा बना लिया और कहा कि हम हमारी सरकार बनेगी तो इसको उखाड़ के फेंक देंगे, माने इसको जला देंगे अग्निवीर योजना को।
अग्निवीर। हम्म।
तो ये उत्तर प्रदेश में एक उसका असर हुआ।
हम्म।
दूसरा कि आप देखिए राहुल गांधी का जो सीट बदला गया वहाँ पर और इनको वरुण गांधी को टिकट नहीं दिया। टिकट वही मैं कह रहा था कि टिकट बंटवारे में जिस तरह से गड़बड़ी हुई भारतीय जनता पार्टी से, उसको।
हम्म हम्म।
दूसरा एक जो होता है ना कि ओवर कॉन्फिडेंस, योगी आदित्यनाथ हैं वहाँ पर, दूसरा राम मंदिर का निर्माण हुआ है, काशी में इतना बड़ा काम हुआ है, तो उसका एक लग रहा था कि तो जनता अपने आप वोट देगी, लेकिन राम मंदिर का जो वो है वो नहीं चला और वहाँ पर बीजेपी को हार का मुंह देखना पड़ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, नहीं, ना राम चला ना मंगलसूत्र चला, यही कहा जाए।
बिल्कुल, ये राम मंदिर का मुद्दा जो यूपी के लिए सबसे बड़ा मुद्दा माना जा रहा था, बीजेपी मान रही थी, वो बिल्कुल फ्लॉप हो गया, वो एकदम नहीं वो प्रभावित कर पाया लोगों को।
हम्म। हम्म हम्म।
और वहाँ देखिए जातीय गोलबंदी इस तरह से की सपा ने, समाजवादी पार्टी ने कांग्रेस के साथ मिल करके, कि वो तमाम उपलब्धियों पर, सरकार की उपलब्धियों पर, राम मंदिर पर भारी पड़ा।
हम्म। हम्म।
यानी आप कह सकते हैं कि धर्म पर जाति भारी पड़ा। और दूसरे की भाजपा ने वहाँ बहुत से सी ग्रेड नेताओं को भी अपनी पार्टी में शामिल कर लिया था, जिन्होंने समाज में बहुत बदअमनी फैलाई, विभिन्न जातियों के खिलाफ जो बयान देने के लिए जाने जाते रहे, उन सब लोगों को शामिल किया पार्टी में।
हम्म।
तो उसके प्रति भी एक नाराज़गी थी। और टिकट वितरण में, जैसा कि कह रहे हैं रवि जी, तो टिकट वितरण में भी समीकरण का ध्यान नहीं रखा गया और पैरवी पर टिकट दिए गए, जिसका नतीजा ये रहा कि वहाँ ये शर्मनाक हार इसको कहा जा सकता है कि शर्मनाक।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। फिफ्टी परसेंट सीटें घट गई आपकी।
और इसी समय के लिए एक शेर है कि जिन पत्तों पर भरोसा था वे ही हवा देने लगे।
हम्म।
तो यूपी पर सबसे ज़्यादा उम्मीद थी कि सत्तर बहत्तर सीट अभी है, इसको बढ़ा के हम लोग पचहत्तर छिहत्तर ले जाएंगे, मगर बढ़ने के बजाय एकदम घट के आधे पर आ गए।
हम्म।
और यही वजह है कि सीटें घट रही हैं और बीजेपी बहुमत से पीछे रह गई है।
हम्म। घट रही हैं। अब ये जब बात बहुमत की उठती है तो फिर सवाल होगा कि क्या इतनी राह आसान होगी पीएम मोदी की गठबंधन की सरकार चलाना? जिस प्रकार से पिछले दस साल में उन्होंने फैसले लिए, क्या वो फैसले अब वो लेने के स्थिति में रह पाएंगे इस गठबंधन की सरकार में?
ये बिल्कुल वाजिब सवाल है, मगर यूपी के बारे में एक बात और कहना चाहता हूँ कि यूपी में पार्टी के अंदर बहुत गुटबाजी भी है, उसका भी असर इस चुनाव परिणाम को प्रभावित कर रहा है।
हम्म। क्या बिहार में नहीं है?
बिहार में है, मगर बिहार में वो कंट्रोल हो गया चूँकि नीतीश कुमार आ गए।
हम्म।
अगर नीतीश कुमार भाजपा के साथ नहीं रहते इस चुनाव में तो यूपी से भी बुरी स्थिति होती बिहार में भाजपा की, मगर नीतीश कुमार का सहारा मिल गया जिससे भाजपा को फ़ायदा हुआ।
हम्म हम्म। बिहार में नहीं, नीतीश कुमार का सहारा, क्या वो लवकुश समीकरण उस तरह से इंटैक्ट रहा जो पिछली बार 2019 में था? सवाल ये भी है, क्योंकि कुशवाहा कार्ड लालू यादव ने खेला था और कुर्मी कार्ड भी मुंगेर में खेला, क्या वो सचमुच बीजेपी के साथ पूरी तरह से इंटैक्ट रहे?
नहीं, बीजेपी के साथ अगर इंटैक्ट रहते तो काराकाट में ये स्थिति नहीं होती, आरा में ये स्थिति नहीं होती,
हम्म। स्थिति नहीं हो।
औरंगाबाद पाटलिपुत्र है।
औरंगाबाद में ये स्थिति नहीं होती। पाटलिपुत्र में तो कम है उनकी आबादी, मगर वहाँ पिछले बार भी बहुत थोड़े मार्जिन से जीते थे रामकृपाल, और वहाँ कड़ा मुकाबला था तो लगता था कि कुछ भी हो सकता है, मगर अब जनता की पसंद है उस पर क्या कहिएगा, जनता जिसको पसंद कर ले उसको वोट दे।
हम्म हम्म तीस हजार के आसपास का होता। हम्म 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 हम्म
तो कई बार अच्छे उम्मीदवार भी हार जाते हैं, जैसे राम कृपाल के मुकाबले बिहार में बहुत कम सांसद होंगे जो क्षेत्र पर इतना ध्यान देते हैं, मगर उसके बावजूद वो हार गए।
हम्म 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 जो क्षेत्र में। हम्म
तो ये हाँ माने हारते हुए दिख रहे हैं, हारते हुए दिख रहे हैं, तो ये तो अब जनता का फैसला है, जनता जिस जो फैसला करे।
अभी हार रहे, अभी हार हुई नहीं है। हम्म हम्म अब अब तो आ, अब अब तो I N D I A गठबंधन वाले कह रहे हैं कि हम तो नीतीश कुमार से बात करेंगे, आप हमारे साथ चले आइए, अब गठबंधन की सरकार में वहाँ रहने से अच्छा हमारे साथ रहिए।
बिल्कुल साथ रह सकते हैं। नीतीश कुमार को अगर प्रधानमंत्री का ऑफर मिल जाए तो एक बार फिर वो डोल सकते हैं, इसमें तो मुझे कतई संदेह नहीं है।
हम्म हम्म दो सकते। हम्म
मगर क्या नीतीश कुमार जो चौदह पंद्रह सीट ला रहे हैं, लाते दिख रहे हैं, उतनी सीटों से वहाँ इंडी गठबंधन की सरकार बन जाएगी?
हम्म हम्म
और ये भी है कि अगर सरकार बनते हुए एक बार दिखेगी तो बहुत से सहयोगी दल जो इधर हैं, एनडीए के साथ हैं, वो तुरंत कूद के उस पाले में चले जाएंगे।
हम्म हम्म छोड़ के जा रहे हैं। तो I N D I T D P से भी बात करने की बात कह रही है।
हाँ, तो बात करके अब थोड़ी कठिनाई ज़रूर हो जाएगी बीजेपी के लिए कि एक साथ रहना, मगर फिर टीडीपी को देखना पड़ेगा कि आंध्र प्रदेश में भी उसकी जो प्रदेश की सरकार बनेगी वो कैसे बनेगी।
हम्म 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 हम्म
हालांकि बीजेपी की बड़ी उपलब्धि रही है एक आंध्र और एक उड़ीसा, ये दो प्रदेशों में उसकी सरकार, उड़ीसा में तो बिल्कुल अपनी सरकार होगी और वहाँ मिली जुली सरकार होगी।
हम्म हम्म अब सवाल है।
और जो आप मोदी के बारे में कह रहे थे कि सहयोगी दलों के साथ मिलकर सरकार बनेगी, तो ये थोड़ी कठिनाई ज़रूर आएगी।
हम्म
और जितना फ्री हैंड अपनी सरकार में उनको था उतना फ्री हैंड इनको नहीं रहेगा, क्योंकि सहयोगी दलों का दबाव रहेगा।
हम्म नहीं रहेगा, सरकार
हालांकि उनका जो फंक्शनिंग स्टाइल है मोदी का, उसमें वो बहुत दबाव में काम नहीं करते हैं, वो अपने मन की करते हैं, जो सोच लिया, जो तय कर लिया उसको कर देते हैं।
नहीं करते हैं। क्या ये हो सकता है कि प्रधानमंत्री का चेहरा बदल जाए?
देखिए, प्रधानमंत्री के नाम पर ही तो इतना वोट मिला है, अगर मोदी नहीं होते तो बीजेपी को ये भी वोट नहीं मिलते।
हम्म हम्म नहीं मिलता, बिल्कुल नहीं मिलता।
तो ये बीजेपी के लिए एसेट हैं और हमको नहीं लगता है कि वो नेतृत्व परिवर्तन की बात सोचेंगे।
हम्म नहीं, अगर गठ गठबंधन की सरकार में कुछ इस प्रकार के असमंजस की स्थिति हो, कोई शर्त, क्योंकि अब तो शर्त रखने की स्थिति में सहयोगी दल आ गए हैं, क्योंकि पहले तो बीजेपी को बहुमत होता था तो शर्त रखने की स्थिति में कोई नहीं होता था। अब जब शर्त रखने की स्थिति हो तो क्या ऐसी परिस्थिति में बीजेपी का कोई नया चेहरा बन सकता है?
ये तो अब क्या होगा उसके बाद ये कहना अभी मुश्किल है। अभी तो रिजल्ट आ ही रहे हैं अभी, तो जब फाइनल रिजल्ट आ जाएगा तब इस पर विचार किया जा सकता है कि क्या परिस्थितियां बन बन सकती हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
मगर हमको नहीं लगता है कि सहयोगी दल भी मोदी के खिलाफ जाएंगे, क्योंकि मोदी के चलते ही उनको भी फ़ायदा हुआ है, तो वो वो क्यों छोड़ना चाहेंगे लाभ।
हम्म। हाँ तो हो गया ना, अब पाँच साल बाद होगा।
अब पाँच साल बाद होगा, मगर वो एक मैसेज तो जाएगा। और मोदी अगर कहेंगे कि ठीक है हम सरकार नहीं बनाएंगे, भाजपा मान कह देती है कि हम सरकार नहीं बनाएंगे आप बनाइए, तब फिर लेने के देने पड़ जाएंगे लोगों को, तब फिर कांग्रेस के साथ जाके राहुल गांधी के नेतृत्व में सरकार चलानी होगी।
हम्म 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 हम्म। क्या आज रिजल्ट आने के बाद बिहार की राजनीति में बहुत कुछ बदलता आपको दिखाई दे रहा है?
बिहार की राजनीति में ये है कि जो मुख्यमंत्री बदलने के कयास लगाए जा रहे थे, भाजपा जो दबाव बना रही थी, वो बिल्कुल अब नहीं उस पर चर्चा होगी।
हम्म। नहीं है।
और नीतीश कुमार का कद एक बित्ता और बढ़ गया है।
हम्म। बढ़ गया है।
तेजस्वी यादव भी मजबूत नेता के रूप में सामने आए हैं और सबसे बड़े स्टार के रूप में चिराग पासवान स्थापित हो गए हैं।
हम्म। हम्म फिर स्ट्राइक रेट हंड्रेड।
तो ये दो नौजवानों की जो जोड़ी है, जोड़ी क्या दोनों अलग अलग गठबंधन में है, तो इन दोनों को सबसे ज़्यादा फायदा हुआ।
हम्म अलग अलग है। हम्म हम्म।
मगर सबसे अधिक लाभ तो की स्थिति में चिराग पासवान है।
हम्म।
पाँच की पांचों सीटें और जो हारी हुई मानी जा रही थी कि वैशाली और खगड़िया, ये दो सीट उनकी कमज़ोर सीट मानी जा रही थी, वहाँ भी वो निकाल ले गए।
हम्म। वो भी जीते खगड़िया। हम्म। हम्म।
तो वो एक वोट ट्रांसफ़र कराने वाले और लोगों के बीच पैठ बनाने वाले और अपने वोट को अपने साथ जोड़ लेने वाले नेता के रूप में वो स्थापित हुए हैं।
हम्म। और टिकट बंटवारे में भी अब कहा जाएगा कि उन्होंने सही चुन के अपना टिकट लिया।
टिकट बंटवारे में बहुत सारे आरोप लगे कि पैसे लेकर टिकट दिए गए, ऐसे दिए गए, वैसे दिए गए, मगर जब एक बार जीत हो जाती है तो सारे आरोप गौण हो जाते हैं और हारने के बाद नए नए आरोप लगते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो जो जीत गया वही सिकंदर इसीलिए कहा जाता है।
हाँ रवि जी, आपको क्या लगता है आज रिजल्ट के बाद बिहार की राजनीति में क्या बदलने वाला है?
नहीं देखिए, एक चीज़ पर आप ज़रा ध्यान दीजिए, मैंने काउंटिंग से एक दिन पहले नीतीश कुमार दिल्ली गए थे अपना इलाज कराने के लिए, लेकिन वहां जाकर उन्होंने प्रधानमंत्री से मुलाकात की।
हम्म।
तो नीतीश कुमार राजनीति के सबसे माहिर खिलाड़ियों में से एक हैं। नीतीश कुमार को ये बात पता चल गई होगी, क्योंकि वो जनता के बीच में रहते हैं, तो कई बार उन्होंने इस इस लाइन को कोट किया है कि दीवार पर लिखी बात को समझना चाहिए, स्लोगन्स को। तो उन्होंने समझ लिया था कि उनकी अच्छी जीत होने वाली है, तो प्रधानमंत्री से अच्छी डील हो जाए। तो नीतीश कुमार इस मूड में अभी नहीं है कि वो एनडीए छोड़कर आरजेडी में जाएंगे, वो यहाँ पर अच्छी डील कर लेंगे और कोई बड़ा अपनी पार्टी के तमाम जो उनके आसपास रहने वाले नेता हैं उन सबको वो मंत्री पद दिला दें, बिहार में खुद मुख्यमंत्री बने रहें और बिहार की सरकार अपनी शर्तों पर चलाएं।
हम्म। डील कर लेंगे। हम्म।
दो दो उप मुख्यमंत्रियों का जो दबाव झेल रहे हैं उसको वो शायद वो कम कर पाएँ, ये सब वो करेंगे और अपने लिए बहुत आसान स्थिति बनाकर बिहार में राज करेंगे।
हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार को अगर बहुत परिस्थितियां बदलेंगी तो क्या माने ये उम्मीद कर सकते हैं कि क्या सचमुच में कोई उप मुख्य ये प्रधानमंत्री भी बन सकता है क्या, अगर सरकार एनडीए की, चूँकि भाजपा को बहुमत मिलता नहीं दिख रहा है, तो अगर कोई इस तरह की बात बनी तो नीतीश कुमार अच्छी डील करेंगे और इसी सरकार के साथ बने रहेंगे, क्योंकि वो उनको अपनी छवि भी सुधारनी है।
हम्म। हम्म। नहीं
वो बार बार कहते रहे हैं पब्लिक में कि अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा, यहीं रहूंगा।
हम्म। पब्लिक में। हम्म। और जब कहते हैं तभी पलटते हैं।
अच्छा, भारतीय <laughs> नहीं, भारतीय जनता पार्टी के पास देने के लिए है, लेकिन इंडी गठबंधन में चले जाएंगे तो वहाँ बड़ा पद कोई लेना अगर वो चाहे तो वहाँ दस आदमी खड़ा है, हर आदमी को एक पद चाहिए होता है।
हम्म। हम्म। अब सरकार
नहीं, वो भाजपा को रोकने के लिए इनको पीएम
तो
हम्म कर सकते हैं।
पद ऑफर कर सकते हैं नीतीश कुमार को।
हम्म हम्म कर सकते हैं।
हाँ, ये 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 है, मैंने भाजपा को रोकने के लिए कर सकते हैं, लेकिन नीतीश कुमार ये देख रहे हैं कि जितनी चीज़ें हमको चाहिए होंगी वो भारतीय जनता पार्टी से मिल जाएंगी और वो एक आराम से बिहार में राजनीति करेंगे।
हम्म। एक एक आखिरी सवाल आपसे, प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी के सम्राट चौधरी एक कुशवाहा लीडर के तौर पर क्या उभर पाए, क्या उस समाज का वोट वो अपनी तरफ खींच पाए?
नहीं, ये सम्राट चौधरी सबसे फेल्योर भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हुए उसमें वो साबित हो चुके हैं।
हम्म।
उन्होंने अपने जाति का जो वोट है उसको वो नहीं करा पाए, पोल नहीं करा पाए और उसके नेता ही वो नहीं बन पाए।
नहीं बन
आप देखिए, चिराग पासवान पासवानों के एकमात्र नेता बन के उभरे और सामने आ गए हैं। यादवों के लीडर के तौर पर भी हम कह सकते हैं कि तेजस्वी यादव यादवों के लीडर बन के सामने आ गए, लेकिन सम्राट चौधरी केवल बड़बोलापन के अलावा और वो कुछ नहीं कर पाए हैं और इसलिए भारतीय जनता पार्टी की नज़र उन पर भी रहेगी।
हम्म। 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 आपको क्या लगता है सम्राट चौधरी इस बार के चुनाव में?
हाँ, इसकी समीक्षा करने की ज़रूरत है, क्योंकि जितनी अपेक्षा पार्टी को थी उनसे वो अपेक्षा पर खरे नहीं उतरे हैं।
हम्म। हम्म।
तो अब पार्टी समीक्षा करेगी क्या करना है, यूपी की भी समीक्षा होगी, यहाँ की भी समीक्षा होगी, और पार्टी को एक बड़े ऑपरेशन की ज़रूरत है।
हम्म।
अगर भाजपा को आगे भी सत्ता में रहना है तो बड़े ऑपरेशन की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
और ये जो ऐसे तत्व घुस आए हैं अवसरवादी लोग और पैसे की राजनीति करने वाले, क्योंकि पैसे का खेल भी बहुत हुआ बिहार में भी, टिकटों के वितरण में बहुत गड़बड़ियाँ हुई।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। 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 दला अंदर अंदर चले हैं।
तो हाँ, तो ये सब गड़बड़ियों को चेक करना होगा और एक कड़े फैसले कुछ लेने पड़ेंगे।
हम्म। तो देखिए, अब बिहार में जिस प्रकार के रिजल्ट हैं तो कड़े फैसले बीजेपी को आगामी विधानसभा चुनाव से पहले लेने पड़ेंगे। अब बिहार के मतदाताओं ने नीतीश कुमार को एक बार फिर से ऊपर अपर हैंड दे दिया है। बीजेपी के लिए ये कह दिया है कि ऐसे नहीं चलेगा, सोच समझकर आपको भी कुछ करना होगा। चिराग पासवान को तो इतना खुश कर दिया है कि फिर 100% स्ट्राइक रेट चाचा कुछ भी कहते रहे, बोलते रहे, तमाम पार्टियां कुछ भी विरोध करते रही, लेकिन चिराग पासवान एक बार फिर आगे निकलते दिखाई दे रहे हैं। तमाम पांचों सीटों पर उन्हें लीड है, लेकिन बीजेपी को इस बार बिहार में चार सीटों का नुकसान होता दिखाई दे रहा है, तो यूपी में लगभग इकतीस सीटों का नुकसान होता दिखाई दे रहा है। और यही सबसे बड़े कारण है कि केंद्र में अकेले बहुमत बीजेपी हासिल नहीं कर पा रही है। एनडीए जरूर दो सौ नब्बे के ऊपर है और एनडीए अगर इंटैक्ट रहता है तो एक बार फिर प्रधानमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी ही आपको दिखाई देंगे। लेकिन राजद के भी तरफ से और कांग्रेस के भी तरफ से ये लगातार कहा जा रहा है कि जो एनडीए के सहयोगी हैं अब उन पर डोरे डाले जाएं और उन्हें अपने पाले में लाया जाए ताकि आईएनडीआईए गठबंधन की सरकार केंद्र में बने। अब देखना है कि आखिर आखिर तक क्या होता है, कौन इंटैक्ट रहता है, कौन टूटता है, लेकिन ये बीजेपी के लिए जरूर किसी झटके से आज का रिजल्ट कम नहीं है। बने रहिएगा हमारे साथ, आगे भी अपडेट देते रहेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।